नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। 11 जुलाई 2023 सावन का मंगलवार, सावन का हर मंगलवार है अति शुभ। इस दिन इन अचूक उपायों से मिलेगी महादेव और हनुमान जी की विशेष कृपा। शास्त्रों में पूजा पाठ को लेकर कई विशेष बातें बताई गई हैं। आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, सावन का पवित्र महीना 4 जुलाई 2023 से शुरू हो चुका है। इसका समापन 31 अगस्त 2023 को होगा। मलमास लगने के कारण सावन का पवित्र महीना इस बार पूरे उनसठ दिनों का होगा। ऐसा अद्भुत और शुभ योग पूरे 19 साल बाद आया है। इस बार सावन के पवित्र महीने का पहला सोमवार व्रत 10 जुलाई 2023 को पड़ने जा रहा है, जिसका करोड़ों शिवभक्त बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वहीं सावन के महीने का भी विशेष महत्व बताया गया है। हनुमान जी शिवजी के अवतार हैं, ऐसे में सावन के मंगलवार का दोनों के भक्तों के लिए विशेष महत्व होता है। आपके जीवन की कितनी बड़ी परेशानी हो, कितना ही बड़ा दुख हो और कितनी बड़ी समस्या हो, हर प्रकार की बाधाओं से आपको हाथों हाथ मुक्ति मिल जाएगी। आपकी कोई मनोकामना हो वो भोलेनाथ बाबा के आशीर्वाद से जरूर पूरी होगी। दोस्तों, सावन के पवित्र महीने के बारे में हमारे वेद पुराणों में कहा गया है कि इस महीने का नियंत्रण भगवान भोलेनाथ के हाथ में होता है। हनुमान जी शिवजी के ही एक अवतार हैं। वहीं सावन का महीना भगवान शिव के लिए समर्पित है और मंगलवार का दिन श्री राम भक्त हनुमान जी के लिए समर्पित है। इस तरह सावन के हर मंगलवार का महत्व और बढ़ जाता है। इस दिन की गई पूजा से भगवान शिव और हनुमान जी दोनों का ही आशीर्वाद मिलता है। हनुमान जी शिवजी का ही अंश हैं, ऐसे में यदि सावन माह में शिवजी की किसी भक्त को कृपा प्राप्त होती है तो साथ में हनुमान जी का भी आशीर्वाद मिल जाता है। जो भी व्यक्ति इस महीने भगवान भोलेनाथ के सामने अपनी झोली फैलाता है, भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति की झोली खुशियों से भर देते हैं। और अगर इस महीने आप भगवान भोलेनाथ के सामने कोई भी उपाय करेंगे तो भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद मिलेगा और आपके उपाय का पलट करके आपको लाभ मिलेगा। कहा जाता है दोस्तों की इस महीने की गई पूजा साधना क्रिया से आपके जीवन के समस्त प्रकार के जो कष्ट होते हैं वो जड़ से नष्ट हो जाते हैं। सावन के पवित्र महीने के दौरान अगर आप सिर्फ सोमवार का व्रत ही रखना है तो माना जाता है इससे आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। माना जाता है कि भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपको स्वर्ग में भी जगह मिलती है। इसीलिए दोस्तों, सावन के पवित्र महीने के दौरान आपने देखा भी होगा, जितने भी शिव भक्त होते हैं।
वो भगवान भोलेनाथ के लिए सोमवार के व्रत करते हैं। दोस्तों, शायद ये बात आपको ना पता हो, 10 जुलाई 2023 को सावन का प्रथम अष्टमी भी पड़ने जा रही है, जिसका शुभ मुहूर्त 10 जुलाई 2023 को शाम छह बजकर चवालीस मिनट तक रहेगा। कहने का मतलब ये है कि इस दिन की गई पूजा साधना क्रिया से आपको साक्षात भगवान भोलेनाथ जी और माता पार्वती जी का आशीर्वाद एक साथ मिल सकता है, जिसके बाद आपके जीवन की कोई भी मनोकामना हो वो जरूर ही पूरी होगी। कहा जाता है दोस्तों, देवों के देव भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों की थोड़ी सी पूजा से प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को तुरंत ही वरदान दे देते हैं। माना जाता है कि अगर आप महाशिवरात्रि हो गई, सावन का पवित्र महीना हो गया या सावन के सोमवार हो गए, इस दिन कोई भी उपाय पूजा पाठ भगवान भोलेनाथ के सामने करेंगे तो भगवान भोलेनाथ अपने दोनों हाथों से आप पर कृपा बरसाएंगे। उसके बाद जैसे ही आपकी मनोकामना हो, जैसे मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी। आप कोई बीमारी से ग्रसित थे, उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा और आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करेंगे, बहुत ही आगे। इसीलिए दोस्तों, आज जिन उपायों के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं वो बड़े सरल से उपाय हैं। सावन माह में यदि भक्त हर मंगलवार को कुछ विशेष उपाय करें तो अपने जीवन की परेशानियों को दूर कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिएगा, भगवान भोलेनाथ ऐसे भगवान है जो किसी भी व्यक्ति की हल्की सी पूजा से तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं और उस व्यक्ति को वरदान दे देते हैं। लेकिन अगर आप ऐसी कोई गलती करते हैं जो भगवान भोलेनाथ को पसंद नहीं है तो भगवान भोलेनाथ बहुत ही क्रोधित भी हो जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि जब भी आप शिवलिंग पर दूध चढ़ाते जाते हैं, दही चढ़ाने जाते हैं या पानी चढ़ाने जाते हैं, इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा। शिवलिंग पर हमेशा दूध, दही, पानी, गंगाजल बैठ करके चढ़ाया जाता है और शिवलिंग पर जब भी जल चढ़ाया जाता है या कुछ भी चढ़ाया जाता है, मुंह उत्तर की तरफ आपका होना चाहिए, क्योंकि शिवलिंग के उत्तर की तरफ भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी का वास होता है। इसलिए जब भी आप लोग कोई भी पूजा पाठ भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के शिवलिंग के सामने करें तो आपका मुंह उत्तर की तरफ होना चाहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा। देखिए, मान लीजिए आप अपने जीवन में बहुत ही तकलीफ में हैं, बहुत ही परेशानी में हैं और समस्याओं ने आपको घेर लिया है।
आपको मानसिक कष्ट हैं, शारीरिक कष्ट है, आपको किसी ऐसी बीमारी ने जकड़ लिया है जिसका आप इलाज कराकर थक चुके हैं, लेकिन आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो यह उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है। आइए कुछ उपायों को अभी जान लेते हैं जो कि अचूक हैं और सच्चे मन से इन उपायों के करने से परिणाम भी प्राप्त होते हैं। ये हैं मंगलवार के उपाय। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाएं और गुलाब के फूलों की माला हनुमान जी को अर्पित करें। इसके बाद सच्चे मन के साथ मंत्र का जाप करें। डॉट यह मंत्र है राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तत्तुन्य राम नाम वरान्ने। हर मंगलवार को यदि भक्त शाम पाँच बजे के बाद अपना आसन हनुमान जी की प्रतिमा के लगाए और फिर चमेली के तेल से दिया जलाए। इसके बाद व्यक्ति सच्चे मन से हनुमान जी की पूजा करता है तो उसे श्री राम भक्त हनुमान की विशेष कृपा और आशीर्वाद प्राप्त होता है। मंगलवार को यदि व्यक्ति साबुत पान का पत्ता ले और उस पर थोड़ी सी मात्रा में गुड़ और चना पत्ते पर रखें। इन पूरी सामग्रियों को भोग स्वरूप हनुमान जी को अर्पित करें। हनुमान जी की कृपा व्यक्ति पर बरसेगी। और इतना भर अगर आपने कर लिया तो मान के चलिए फिर आपके जीवन में कभी भी आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, भगवान भोलेनाथ में अगर किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दिया तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी आकर कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, भगवान भोलेनाथ का आपको वरदान मिल जाए, जिसके बाद आप अपने जीवन में जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो। तो दोस्तों, पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत दीजिए। इतना कर दीजिए, आपकी मनचाही नौकरी लग जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो पर समाप्त करते हैं। आपसे निवेदन है, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। ओम नमः शिवाय।